Hey viewers, welcome back to your own channel Target Bullseye. तो आज हम लोग बात करने वाले हैं Tata Motors लिमिटेड के ऊपर और ये कंपनी जो है वो ऑटोमोबाइल कंपनी है और साथ ही ये मैन्युफैक्चर करते हैं मोटर व्हीकल्स। ये कंपनी पार्ट है 100 बिलियन टाटा ग्रुप कंपनी का और इसको फाउंड किया गया था जमशेदजी टाटा के थ्रू 1868 में। जैसा कि हम देख सकते हैं ये कंपनी पार्ट है टाटा ग्रुप के और इनके पास जो है काफ़ी वाइड एंड डाइवर्स पोर्टफोलियो है प्रोडक्ट के, वो है car, sports utility vehicles, trucks, buses and defence vehicle. और ये पूरे वर्ल्ड में आप कह सकते हैं इसको कि ये इनके ग्लोबल नेटवर्क अवेलेबल है। इनके ऑपरेशंस जो हैं वो India, UK, South Korea, South Africa, China, Brazil, Austria and Slovakia, यहाँ पे आप कह सकते हैं कि इनके ऑपरेशंस फैले हुए हैं। और साथ ही इनके जो जॉइंट वेंचर कंपनीज हैं उसमें से आपके जो जैगवार है वो आते हैं एंड टाटा डेवो, ये साउथ कोरिया की कंपनी है। तो ये सारे इनके डिटेल्स हो गए कंपनी के ऊपर। अब बात करें कि कम, कितने कंपनीज में इनके ऑपरेशंस हैं, तो 125 प्लस कंट्रीज़ हैं जहाँ पे इनके ऑपरेशंस फैले हुए हैं। वहीं मार्केट कैपिटलाइजेशन आप यहाँ देख सकते हो और कस्टमर टच पॉइंट जो आपको नज़र आ रहा है वो है 8800 प्लस के आसपास। अब कंपनी के बाकी डिटेल्स के ऊपर बात करते हैं जहाँ पे हम और भी चीज़ें देखेंगे, नंबर्स जैसे कि फंडामेंटल, टेक्निकल और चार्ट के ऊपर इनके जितने भी लेवल्स एंड टारगेट्स हैं वो भी। तो वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखें। वीडियो अगर आपको आखिरी में पसंद आता है तो इसको लाइक शेयर के बिना बिल्कुल बना जाए। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो हमारे तरफ से जो वीडियोज़ आएंगे नए वो आप मिस आउट कर जाएंगे। अगर इस कंपनी में हम लोग एनालिस्ट की राय मानते हैं तो 61% एनालिस्ट आपको इसमें बाइंग की रेटिंग दे रहे हैं। बट बिफोर इन्वेस्टिंग किसी भी स्टॉक में तो आपको अपनी एनालिसिस, अपना रिसर्च करना बहुत ज़रूरी होता है और अपने साथ ही फाइनेंशियल एडवाइज़र से कनेक्ट करना भी बहुत ज़रूरी होता है, तो वो आप ज़रूर करें। साथ ही हम बात करते हैं इसके रिटर्न्स के ऊपर, तो रिटर्न्स आप देख सकते हैं कि 3 इयर्स में वैसे रिटर्न्स तो नहीं रहे हैं पर बुरे नहीं हैं, बट ठीक ठाक से रिटर्न्स रहे हैं 32%। बट 2 ईयर और 1 ईयर की बात करें तो काफ़ी बेहतरीन रिटर्न आपको यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। जिन्होंने भी यहाँ इन्वेस्ट किया होगा इस 2 से 1 साल में काफ़ी बेहतरीन रिटर्न उनको मिला है। 6 मंथ की भी बात करें तो 79% is not bad, बहुत ही अच्छा परसेंटेज है। वहीं 3 मंथ 1 मंथ की बात करें तो ये भी जो सारे नंबर्स हैं वो आपको अच्छे ही नज़र आ रहे हैं। अब हम बात करेंगे जब चार्ट के ऊपर, तब हम देखेंगे कि वहाँ पे हमें कहाँ पे अपॉर्चुनिटी मिलती है। साथ ही अगर इसके हम लोग बात करते हैं सेल्स ग्रोथ प्रॉफिट के ऊपर, तो यहाँ पे जो आपको नंबर्स या परसेंटेज आप कह लें देखने को मिल रहे हैं, 5 इयर्स में भले ही ये 2% हुआ करते थे, आपको काफ़ी बड़ा डिप देखने को मिल रहा है इस 3 इयर्स में minus sixty nine percent, minus six point sixty six nine percent के आसपास। वहीं 1 ईयर की बात करें तो 7.06% के आसपास आपको ये नंबर्स जो है वो अप नज़र आ रहे हैं।
अब बात करते हैं इसके प्रॉफिट ग्रोथ के नंबर्स के ऊपर। तो यहाँ प्रॉफिट ग्रोथ के जो परसेंटेज रहे हैं वो आप देखेंगे फाइव इयर्स में minus three hundred five point two eight percent के आसपास है। थ्री इयर्स में आपको वो नंबर माइनस में दिख रहे हैं वन सिक्सटी एट और वन ईयर की बात करें तो फिर भी आपको नंबर्स अच्छे देखने को मिल रहे हैं जो कि है सिक्सटी सेवन परसेंट के लगभग। अब अगर आरओई की बात करें तो ROE is not very much strong. यहाँ पे आप देख सकते हैं कि काफ़ी आपको डिप में सारे नंबर जो परसेंटेज रहे हैं वो नज़र आ रहे हैं। आरओसीई की बात करें तो आरओसीई के जो नंबर्स हैं वो भी आपको डिप में नज़र आ रहे हैं इस पाँच से तीन साल में, बट वन ईयर में अगर बात करें तो बहुत ही माइनर सा नंबर है या परसेंटेज कह ले पॉइंट वन वन परसेंट के आसपास आपको अप देखने को मिल रहा है। डेट टू इक्विटी की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको कंपनी के ऊपर जो है वो डेट भी नज़र आ रहा है। एटलीस्ट वन परसेंट से आपको नीचे होना चाहिए था, बट अभी आपको जो है ये वन पॉइंट वन फोर के आसपास नज़र आ रहा है। अब इसके फाइनेंशियल्स पे नज़र डालते हैं। यहाँ पे हम लोग बात करेंगे चार साल के नंबर्स के ऊपर, मार्च 2018 से लेके मार्च 2021 तक के। सबसे पहले बात करेंगे हम लोग सेल्स के ऊपर और यहाँ जितने नंबर्स हैं वो आपको करोड़ में देखने को मिल रहे हैं। तो अगर यहाँ पे हम लोग बात करते हैं मार्च 2018 के नंबर्स के ऊपर तो आप देख सकते हैं जो नंबर यहाँ पे निकल के आ रहा है वो है two lakh ninety one thousand five hundred and fifty crore के लगभग, और आपको ये बढ़ता हुआ दिखा था इस मार्च 2019 में, बट आप देखेंगे कि जो मार्च 2020 था वहाँ पे आपको एक डिप नज़र आ रहा है और अगेन आपको मार्च 21 में भी जो है वो यहाँ पे डिप नज़र आ रहा है। तो आप कह सकते हैं कि जो कंपनी के जो सेल्स जनरेट हुए हैं इस थ्रू आउट द ईयर्स, तो 2020 और 21 में आपको नंबर्स काफ़ी डाउन देखने को मिले हैं। वहीं अगर नेट प्रॉफिट के नंबर के ऊपर बात करें तो जो नेट प्रॉफिट निकल के आ रहे थे इनके 2018 में वो तो अच्छे हैं 8989, बट आपको मार्च 2019 में भी डिप है। वहीं पे आप देखेंगे थोड़े से नंबर कम हुए हैं इनके, बट फिर भी आपको जो नेगेटिव में ही सारे नंबर्स यहाँ देखने को मिल रहे हैं। तो कंपनी ने वैसा परफॉर्म नहीं किया है जैसा कि इनको करना चाहिए। अब वहीं अगर हम लोग बात करें इनके क्वार्टरली बेसिस पे, तो क्वार्टरली बेसिस के नंबर्स पे आप देखेंगे कि जो सेल्स के नंबर है, यहाँ हम लोग सबसे पहले चार क्वार्टर की बात कर रहे हैं, जून ट्वेंटी से लेके मार्च ट्वेंटी वन तक के सेल्स के नंबर आप देखेंगे यहाँ पे कि ये आपको थ्रू आउट द क्वार्टर बढ़ते हुए दिख रहे हैं। ये एक अच्छी चीज़ है कि चलो क्वार्टरली बेसिस पे तो इनके जो सेल्स है वो अच्छा खासा जनरेट हुआ है throughout the quarters. Net profit के बारे में बात करें तो नेट प्रॉफिट के भी नंबर्स जो है वो आपको यहाँ पे अप होते हुए दिखे थे, बढ़ते हुए दिखे थे, बट वापस से आपको मार्च 21 वाले जो क्वार्टर रहे हैं उसमें आपको नंबर्स जो हैं वो नेगेटिव में पोस्ट होते हुए दिखे हैं। अब बात करते हैं इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के ऊपर।
यहाँ पे हम लोग शेयर होल्डिंग पैटर्न्स देखेंगे। प्रमोटर्स के होल्डिंग के बारे में बात करें थ्रू आउट द क्वार्टर, तो आप देखेंगे कि तीन क्वार्टर में तो यहाँ इन्होंने कंसिस्टेंसी मेंटेन की हुई है, बट चौथे क्वार्टर में दैट मीन्स मार्च 21 में आपको ये नंबर्स जो है, परसेंटेज जो है वो बढ़ते हुए दिखे हैं। वहीं अगर एफआईआई के होल्डिंग्स के बारे में बात करें तो एफआईआई के होल्डिंग्स भी आपको फ्लक्चुएट होते हुए नजर आए हैं, बीच में आपको बढ़ते हुए दिखे थे, उसके बाद ये दो साल में ऑलमोस्ट सिमिलर है और वापस से आपको ये जो नंबर्स हैं वो आपको कट शॉर्ट होते हुए दिख रहे हैं। डीआईआई के होल्डिंग्स के बारे में बात करें तो थ्रू आउट द क्वार्टर्स इनके नंबर आप देख सकते हैं कि ये डाउन में ही चले जा रहे हैं, इनके सारे जितने भी परसेंटेज रहे हैं उनको ये इन्होंने कट शॉर्ट किया है। पब्लिक के होल्डिंग की बात करते हैं तो पब्लिक के होल्डिंग में आप देखेंगे यहाँ पे भी आपको ज़रा फ्लक्चुएशंस नज़र आएंगे। पहले इन्होंने थोड़ा कम किया था, वापस से आपको इनके जो नंबर्स हैं वो बढ़े थे। और अगेन अगर हम लोग मार्च 21 की बात करें पिछले दिसंबर के कंपैरिजन, तो भी आपको जो है वो डिप नज़र आ रहा है, या कह सकते हैं कि आपको कट शॉर्ट होता हुआ नज़र आ रहा है। साथ ही अगर प्रमोटर के प्लेज के बारे में बात करें तो यहाँ आप देखेंगे कि चार क्वार्टर में भले ही इनके जो प्लेज रहे हैं वो आपको सेम सिमिलर नज़र आ रहे होंगे 3.95 के लगभग, बट आपको मार्च 21 में ये कम होते हुए दिख रहे हैं, जो कि एक अच्छी चीज़ भी है। अब यहाँ पे देखते हैं कि कौन से म्यूचुअल फंड्स हैं जो कि इसमें इन्वेस्टमेंट करते हुए दिख रहे हैं। तो आप देखेंगे कि ये चार म्यूचुअल फंड ऐसे हैं जो इसमें इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं करंटली, और इनके परसेंटेज जो है ये फर्स्ट वन इज़ अच्छा दिख रहा है हमें UTI transportation and logistic fund direct growth, तो इनके परसेंटेज आपको अच्छे नज़र आ रहे हैं। वहीं बात करें Franklin India flexi cap fund direct growth, इनके परसेंटेज आप देखेंगे 3.15 है। IDFC tax advantage and SBI Magnum equity, इनके भी परसेंटेज आप यहाँ पे रीड आउट कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम लोग चार्ट के ऊपर बात करते हैं, जहाँ पे आप देखेंगे कि ये अभी जो शेयर है ये आपको करेंटली 346 के प्राइस पे ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा होगा। और यहाँ बात करें अगर previous that means pre Covid की जो 2020 के टाइम में, तो आपको ये शेयर 203 के आसपास दैट मीन्स रुपीज़ 203 के आसपास ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा था। बाकी आप इसमें देखेंगे जो एक आप कह सकते हैं कि बियरिश जो एक नंबर्स आपको देखने को मिलेंगे वो है रुपीज़ सिक्सटी थ्री के आसपास, तो यहाँ आपको काफ़ी नीचे आता हुआ ये शेयर दिखा है। वैसे भी आ, कुछ टाइम पहले की अगर हम लोग बात करते हैं फिफ्टीन फिफ्टीन एंड सिक्सटीन की, that means two thousand fifteen sixteen की, तो भी ये शेयर काफ़ी ऊपर हुआ करता था। आप चाहे तो आप एक बार चार्ट का ट्रेंड भी आप वहाँ पे रीड आउट कर सकते हैं, आप खुद भी जाके आप चेकआउट कर सकते हैं जब आप एनालिसिस करने बैठेंगे तो। अब उसके बाद बात करें तो ये शेयर आपको एक बुल रन दिखाता हुआ एक अच्छे प्राइस पे जाता हुआ दिखा है, जो कि है 358। तो यहाँ से जैसा कि हमने रिटर्न में भी देखा था, रिटर्न काफ़ी अच्छे बन के आए थे, तो उस हिसाब से अगर 63 से आप देखते हैं तो भी ये काफ़ी ऊपर जाता हुआ दिखा है। और अगर अभी बात करें हम लोग तो ये 281 दैट मीन्स अपने जो रेड लाइन है उस पर सपोर्ट लेते हुए ये वापस से एक बार फिर आपको ऊपर जाता हुआ ही यहाँ पे दिख रहा है। और अभी थोड़ा लग रहा है कि ये और नीचे की तरफ आ सकता है, तो हमें एक यहाँ पे अपने लिए एक अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, तो वो हम देखेंगे छोटे टाइम फ्रेम के ऊपर।
ये हम बात कर रहे थे वन वीक के टाइम फ्रेम पे, जहाँ पे हर एक कैंडल आपके वन वीक को रिप्रेजेंट करता हुआ नजर आ रहा होगा। अब अगर हम लोग बात करते हैं वन डे के टाइम फ्रेम पे, जहां हर एक कैंडल वन डे को रिप्रेजेंट करता हुआ नजर आ रहा है, तो बात करेंगे हम लोग कि ये शेयर आपको दो बार 358 के अराउंड, 353, 358, 361 अराउंड आपको जाता हुआ दिखा, जो कि ये लाइन आपको डिनोट कर रहा है। यहाँ पे आप देखेंगे कि ये इस टाइम पे 358 का इसने हाई टच किया था और उसके बाद यहाँ पे भी इसने सेम आप कह सकते हैं कि लेवल तक आपको जाता हुआ दिखा था। करेंटली ये जो शेयर है 346 पे है, बट आपको ये 339 पे आपको ये आप कह सकते हैं कि सपोर्ट लेता हुआ दिख रहा है, जो कि इसका रेड लाइन निकल के आ रहा है 20 डे ईएमए के आसपास। तो अगर ये यहाँ से बाउंस बैक करता है, अगर ऊपर की तरफ जाता है, तो आपको जो आने वाले टाइम में जो लेवल्स निकल के आएंगे वो बेशक 360 दैट मीन्स जो प्रीवियस इसके हाई रहे हैं वो तो निकल के आएंगे ही, बट उसके बाद बात करें तो 460 भी ये आपको जाता हुआ दिख सकता है। अगर ये अपने रेड लाइन को दैट मीन्स जो 339 का जो इसका अभी सपोर्ट है वो अगर ये ब्रेक करता है तो आपको आने वाले टाइम में ये नीचे आता हुआ दिखेगा, जहाँ पे आपको एक बेनिफिट हो सकता है, एक अपॉर्चुनिटी आप कह सकते हैं कि यहाँ से आपके लिए बनता है, तो वो आप 319 के प्राइस के लिए आप रेडी रह सकते हैं नीचे के लिए 300, अदरवाइज जो है ये 281 तक आपको वापस से सपोर्ट लेता हुआ दिख सकता है, क्योंकि आप देखेंगे ये काफ़ी बार यहाँ पे इसने इसको टच किया और उसके बाद इसमें बाइंग इमर्ज होती हुई आपको दिखी है। तो आने वाले टाइम में ये आपको 281 पे भी आता हुआ दिख सकता है, अगर ये नीचे की तरफ अगर आपको जो 339 का जो हमने बात किया सपोर्ट अगर उसको ब्रेक करता है तो, तो आप चाहें तो उसी हिसाब से अपने जो भी प्लान्स हैं फॉर बाइंग पर्पस या इन्वेस्टमेंट पर्पस, तो उसी हिसाब से आप अपना जो भी डिसीजन है वो आप बना सकते हैं, क्योंकि हमने दोनों चीज़ों के बारे में बात किया है, सपोर्ट और लेवल दोनों के बारे में। तो उसी तरीके से आप अपने इन्वेस्टमेंट के डिसीजन बना सकते हैं। बाकी अपना रिसर्च, अपनी एनालिसिस ज़रूर करें और साथ ही अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र को ज़रूर कनेक्ट करें। बाकी अगर कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। बाकी हम आपसे मिलेंगे बहुत ही जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and take care.